तो जसप्रीत बुमराह ने अपनी कप्तानी में सिर्फ़ दूसरे टेस्ट में कप्तानी कर रहे थे। Perth के ऑप्टस स्टेडियम में एक यादगार जीत दिलाई। एक ऐसी जीत जिसकी कल्पना शायद भारतीय क्रिकेट के कट्टर समर्थकों ने भी नहीं की हो। और वजह यह नहीं कि इस टीम में काबिलियत की या महानता की कमी है, बल्कि वजह थी हाल का फॉर्म। ये टीम न्यूजीलैंड के साथ एक सीरीज़ हार के आ रही थी, तीन शून्य से। ऐसा भारतीय क्रिकेट के इतिहास में कभी नहीं हुआ था। एक टीम जिसमें एक से एक दिग्गज खिलाड़ी है, परास्त हुई थी। और हर किसी ने मान लिया था कि यहाँ पर Perth में, जो यहाँ का सबसे तेज विकेट है, वहाँ पर इंडिया को हार मिलेगी। लेकिन जसप्रीत बुमराह ने एक शानदार लीडर का परिचय देते हुए मैच में आठ विकेट लिए। और जब जसप्रीत दोनों पारियों में जब यहाँ पर इस मैदान पर गेंदबाजी कर रहे थे, उससे साफ़ था कि ऑस्ट्रेलियाई जो बल्लेबाज हैं, उनमें बुमराह का खौफ था। खौफ, अब सोच सकते हैं, एक मुल्क जिसने डेनिस लिली, जेफ थॉम्सन जैसे दिग्गज तेज गेंदबाज दिए, जिनके नाम से कांपती थी, आज एक भारतीय तेज गेंदबाज का नाम सुनकर रूह कांपती है। और जसप्रीत बुमराह ने यहाँ पर वो साबित करके गए वो। यहाँ पर अगर आप देखा जाए इस मैदान में या फिर ऑस्ट्रेलिया में कहें, सिर्फ़ एक बल्लेबाज ने, एलिस्टर कुक ने तीन बार मैन ऑफ़ the match का पुरस्कार जीता है। गेंदबाजों में से अगर देखा जाए तो बुमराह दो बार मैन ऑफ़ the match जीतने वाले पहले खिलाड़ी हैं। क्रिस गेल ने दो बार जीता है, चेतेश्वर पुजारा ने दो बार जीता है, ठीक है ना? लेकिन बुमराह पहले गेंदबाज है। लेकिन बात जो है, इस जीत की बात सिर्फ़ जसप्रीत बुमराह नहीं है। मैंने आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला सवाल बताया था कि जब मैंने बुमराह से पूछा था उनका मैन ऑफ़ the match कौन होगा, तो उन्होंने कहा था यशस्वी जायसवाल।
मेरे लिए अगर मैन ऑफ the match देना है तो मैं जायसवाल को भी दे सकता हूँ, क्योंकि फर्स्ट टेस्ट और है, उसने अपने नेचर के अगेंस्ट जो बैटिंग की शुरू में सेकंड इनिंग्स में और अडेप्ट किया चेंज के लिए, इसके लिए मैं कह रहा था कि इसका ये बेस्ट टेस्ट नॉक है जो मैंने देखा है।
और वाकई में जायसवाल ने क्या पारी खेली यार। यहाँ से अगर देखा जाए जायसवाल जो है चार टेस्ट शतक है, लेकिन इस शतक से जायसवाल का लेवल जो है बहुत ऊपर चला गया। अब ये जायसवाल पे है कि वो क्या तेंदुलकर की राह पर चलते हैं, महानता की उस राह पे चलते हैं जहाँ पर वो अपने लिए नया व्याकरण गढ़ेंगे, नई मंजिलें तलाश करेंगे। अगर तेंदुलकर नहीं तो विराट कोहली। लेकिन तेंदुलकर या विराट कोहली से उनकी तुलना क्यों करें? यशस्वी तो स्पेशल है। आने वाली पीढ़ी, बहुत सारे युवा बल्लेबाज शायद अब ये कहें कि हम भी बचपन से जवानी का सफर जायसवाल के बल्ले की तरह ही करना चाहेंगे। जब ये लड़का पहली बार यहाँ आया ऑस्ट्रेलिया, सब कोई सोच रहे थे कि ये बच्चा है, कभी खेला नहीं है। इस बच्चे ने जो परिपक्वता दिखाई, शायद वो 42 इयर्स, 22 साल के हैं, वो 42 साल के किसी दिग्गज में होता। लेकिन यही जायसवाल की खासियत है, जिंदगी ने उन्हें हमेशा जल्दी बड़ा किया। जब वो छोटे थे, उनकी अगर यात्रा को देखें तो जिस तरह से वो बड़े हुए, जिस तरह का संघर्ष उन्होंने देखा, उन्हें पता था कि उनकी जो लड़ाई है, जो उनका जो संघर्ष है, बाकी लोगों की तरह नहीं है। उन्हें बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें अपनी उम्र से पहले हासिल करनी है। और अच्छी बात है कि उन्होंने वो चीज़ें हासिल की क्रिकेट के मैदान पर। एक और कैरेक्टर अगर आप बात करेंगे इस जीत के जो हीरो हैं, वो केएल राहुल रहे। केएल राहुल एक तरह से देखा जाए अपने आदर्श जो है राहुल द्रविड़, उसी शहर से आते हैं। उनके पिता ने नाम राहुल द्रविड़ के नाम पे रखा था और भूमिका भी वैसी निभाते हैं कि राहुल द्रविड़ जो हैं ऑस्ट्रेलिया में उनका ज़बरदस्त रिकॉर्ड रहा। उन्होंने पहली बार एक तरह से देखा जाए कुछ साल पहले 2004 में जब एडिलेड में राहुल द्रविड़ ने दोहरा शतक बना था, यहाँ केएल राहुल ने भले ही शतक नहीं लगा, लेकिन उनकी 75 रनों की पारी ने एक आधार तैयार किया। दोहरे शतक की साझेदारी जायसवाल के साथ मिलकर। आलम यह है कि आज हम बात कर रहे हैं नीतीश रेड्डी की बात कर रहे हैं, हम विराट कोहली की बात कर रहे हैं, हम जायसवाल की बात कर रहे हैं, हम बुमराह की बात कर रहे हैं, लेकिन हम केएल राहुल की बात नहीं कर रहे हैं। हम कर रहे हैं, बहुत सारे मीडिया के लोग नहीं कर रहे हैं। और यही राहुल को खास बनाती है। कर्नाटक के जितने खिलाड़ी आते हैं उनको लाइमलाइट से कोई मतलब नहीं होता है। वो चुपचाप टीम मैन की तरह आते हैं, टीम की क्या जरूरत है। राहुल जो ओपनर नहीं थे इस सीरीज से पहले, नियमित कप्तान और ओपनर रो, रोहित शर्मा नहीं थे। राहुल को कहा गया कि भैया आपको ओपन करना होगा। राहुल ने ये नहीं कहा कि भाई आपने तो मुझे अभी एक टेस्ट मैच के बाद ही ड्रॉप कर दिया था न्यूजीलैंड के खिलाफ, बेंगलोर में मैं खेला था, अगले दो मैचों में आपने मुझे निकाल दिया था। राहुल से हमें बहुत चीज सीखने की जरूरत है जिंदगी में। कभी भी कंप्लेन मत कीजिए, मौके कब आएंगे उस मौके पे चौका लगाइए। और राहुल ने ये निश्चित कर दिया। अब हो सकता है रोहित शर्मा आए, हो सकता है रोहित शर्मा खुद बोले कि Rahul day night test match जो है, पिंक बॉल वाला टेस्ट मैच जो है एडिलेड में, उसमें आप ही ओपन करो, मैं देख लूंगा मुझे कहां बैटिंग करनी हो। तो राहुल की सराहना की जानी चाहिए। इसके अलावा अगर आप देखा जाए हर्षित राणा लग ही नहीं रहा था उनका अंदाज देखे कि पहला टेस्ट मैच खेल रहे यार मिचेल स्टार्क को इस मैदान पर स्लेज कर रहे थे वो। तो ये कॉन्फिडेंस जो इस इंडियन टीम का, और ये कॉन्फिडेंस की वजह है ना, कोच और कप्तान का कॉन्फिडेंस देखिए कि रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा को टीम में नहीं चुना गया प्लेइंग इलेवन में। पिछले दस सालों से ये खिलाड़ी खेल रहे हैं साथ में इंडियन क्रिकेट में, लेकिन कभी भी ऐसा सिर्फ चार बार ऐसा हुआ है जब ये एक साथ नहीं खेले। विदेश में तो कभी होता ही नहीं था।
तो कुल मिलाकर भारतीय टीम ने एक यादगार जीत हासिल की है और उम्मीद करते हैं जीत का ये सिलसिला बरकरार रहेगा। आप लोग क्या सोचते हैं, आपकी राय क्या है, हमारी कवरेज कैसी रही? कवरेज का ये सिलसिला भी लगातार चलेगा। कल रोहित शर्मा हो सकता है प्रैक्टिस करने आए, टीम इंडिया के कुछ खिलाड़ी प्रैक्टिस करने आए, लगातार लाइव करेंगे। आप लोग लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें सपोर्ट करते रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।